नमस्कार चर्चा करेंगे इन द्रिष्टियों में सबसे पहले हम विधेवादी इतिहास द्रिष्टि को जानेंगे और उसके बाद मार्क्सवादी इतिहास द्रिष्टि को समझेंगे फिर तीसरे अध्याई में हमारे सामने साहित्य के इतिहास को समझने की रूपवादी, सम्रचनावादी, उत्तर सम्रचनावादी और उत्तर आधनिक्तावादी द्रिष्टियां सपस्ट होंगी साहित्य के इतिहास के प्रसंग में इन द्रिष्टियों को जानना इसलिए महत्वपोर्ण है कि साहित्य के इतिहास में तथ्यों का संचयन भी इन दृष्टियों पर ही निर्भण करता है और फिर उन जुने गए तथ्यों की व्याख्या भी इन ही दृष्टियों पर अवलंबित होती है